स्वागत है दोस्तों आज के इस नए वीडियो में। मैं हूं निखिल और हम लोग क्लास टेन साइंस का chapter number two acid base and salt पढ़ रहे थे और इस वाले पार्ट में हम लोग जानेंगे साल्ट क्या होता है। एसिड और बेस को हम लोगों ने ऑलरेडी काफी अच्छे से पढ़ चुका है, नहीं देखा तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां पे आप जाके देख सकते हो। लेकिन इस वाले पार्ट में हम लोग जानेंगे salts के बारे में। तो साल्ट डेफिनेशन से स्टार्ट करते हैं कि साल्ट आखिर होता क्या है, what is salts. ठीक है, तो जैसे कि साल्ट के साथ काफी मिसकंसेप्शन है कि कॉमन साल्ट जो हम लोग के घर में यूज होता है सिर्फ वही साल्ट होता है। नहीं, सिर्फ वही साल्ट नहीं होता है, बहुत टाइप के और भी साल्ट होते हैं। दुनिया भरी पड़ी है साल्टों से, बहुत सारे इसके एग्जाम्पल्स हैं। ठीक है, लेकिन साल्ट सिर्फ वो नहीं होता है, बहुत भी टाइप के साल्ट होते हैं। वो जो साल्ट होता है जो हम लोग घर में यूज करते हैं उसको हम लोग कॉमन साल्ट या टेबल साल्ट के नाम से जानते हैं। ओके, अगर हम लोग डेफिनेशन की बात करते हैं साल्ट क्या होता है, तो those compound formed by the neutralization reaction between the acid and base are known as salt. वैसा साल्ट, वैसा कंपाउंड जो कि एसिड एंड बेस के न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन से फॉर्म होता है उसको हम लोग साल्ट कहते हैं। जैसे कि अगर हम लोग बात करें zinc hydroxide Z N O H whole two में अगर हम लोग यहाँ पे डाल सकते हैं, ये एक बेस हो गया और यहाँ पे एसिड अगर हम लेना है तो हम सल्फ्यूरिक एसिड लेते हैं H two S O four. ठीक है, तो यहाँ पे जो कंपाउंड फॉर्म होगा Z N S O four plus H two O. ठीक है, तो यहाँ पे ये चीज फॉर्म होगा। तो यहाँ पे हमारा बेस हो गया, ठीक है, यहाँ पे हमारा एस हो गया, एसिड हो गया। ये दोनों का अगर हम लोग कंबाइन करते हैं तो एसिड बेस न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन होगा और यहाँ पे हमें बनेगा Z N S O Z N S O four जो कि एक साल्ट है। ठीक है, तो यहाँ पे होगा। दूसरा एग्जाम्पल अगर हम लोग ले लेते हैं जो कि सबसे कॉमन एग्जाम्पल है एसिड का, H C L plus N A O H जो कि एक बेस होता है, इसको अगर आप आपस में रिएक्ट कराएंगे तो बनेगा N A O H, ठीक है, प्लस वाटर निकलेगा। ठीक है, तो यहाँ पे H C L क्या हो गया, एसिड हो गया, और N A O H क्या हो गया, बेस हो गया। कोई भी लिख सकते हो आप, एसिड को पहले लिखो, बेस को पहले लिखो, कोई फर्क नहीं पड़ता। एसिड और बेस को आपस में रिएक्ट कराओगे तो बनेगा N A O H जो कि साल्ट होता है। ये जो N A O H है ये कॉमन साल्ट है, ये जो घर में यूज होता है वो N A O H होता है। और भी बहुत तरह के साल्ट होते हैं, वो सब यूज नहीं होता है घर में, उससे कंफ्यूज होने की कोई जरूरत नहीं है। साल्ट बहुत टाइप के होते हैं, लेकिन जो घर में यूज होता है उसको sodium chloride या N A C L के नाम से हम लोग जानते हैं। ओके, तो साल्ट उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा क्या डेफिनेशन तक। Those compound जो एसिड बेस न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन से फॉर्म होते हैं उसको हम लोग साल्ट कहते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे बात करेंगे फॉर्मेशन के पार्ट पर। तो हम लोग तो सबसे पहले समझ ही लिए कि एसिड बेस न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन से जो चीज फॉर्म होता है उसको हम लोग साल्ट कहते हैं। लेकिन सिर्फ उससे ही नहीं फॉर्म होता है, उससे जो फॉर्म होगा एसिड बेस न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन से जो फॉर्म होगा वो तो पक्की पक्की बात है कि वो साल्ट ही बनेगा, लेकिन कई अदर तरीका है वहां से भी हम लोग साल्ट बना सक, बना सकते हैं, जो कि ऑलरेडी हम लोग पिछले पार्ट में पढ़ चुके हैं, लेकिन आप फिर भी आपको ध्यान नहीं गया होगा वहां पे साल्ट बन रहा था, लेकिन यहाँ पे मैं बता रहा हूँ। जैसे कि न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन का तो मैंने एग्जाम्पल बता दिया कि acid base neutralise H C L डाल दिया plus N A O H base डाल दिया, तो यहाँ पे हमारा N A C L plus water बन के निकल गया, ठीक है। तो न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन से तो पहला है कि हम लोग इससे बना ही सकते हैं, ओके। दूसरा है कि हम लोग साल्ट कैसे बनाएंगे, metal reacts with acid and base. तो अगर हम लोग मेटल का रिएक्शन करा देते हैं एसिड की वजह से, सोडियम को अगर हम लोग रिएक्ट करा दें एच सी एल के साथ तो भी तो N A C L बनेगा, ठीक है, प्लस एच टू निकल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे भी हमारा जो है मेटल के साथ, सोडियम एक मेटल है, उसके साथ हम एसिड के साथ रिएक्ट कराए तो भी हमारा N A C L बन रहा है। उसी तरह से सेम अगर हम लोग रिएक्शन लिखेंगे अगर बेस के साथ, तो जिंक को अगर हम लोग रिएक्ट करा देते हैं N A O H के साथ, ठीक है, तो यहाँ पे भी हमारा जो सोडियम जिंकेट बनता है N A two Z N O two, ठीक है, तो ये भी हमारा बन जाता है, ठीक है। तो एसिड और बेस के साथ भी रिएक्ट कराने के साथ हमारा जो साल्ट है वो बनता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बात करें तो थर्ड तरीका है metal oxide react with acid. अगर कोई मेटल ऑक्साइड है उसको एसिड के साथ रिएक्ट कराते हैं तो भी बन जाएगा हमारा साल्ट। जैसे कि मेटल ऑक्साइड में कैल्शियम ऑक्साइड का एग्जाम्पल ले लेते हैं, इसको अगर हम लोग रिएक्ट करा देते हैं एच सी एल के साथ तो यहाँ पे हमारा बनेगा calcium chloride C A C L two plus H two O, ठीक है। तो यहाँ पे भी हमारा बन रहा है, यहाँ पे कोई एसिड बेस तो रिएक्शन हो नहीं रहा है, यहाँ पे मेटल ऑक्साइड है ये, ठीक है, कैल्शियम ऑक्साइड मेटल ऑक्साइड, इसको एच सी एल के साथ रिएक्ट करा है, कैल्शियम क्लोराइड एक साल्ट बन गया, ठीक है। और भी एग्जाम्पल ले लो, अगर आप जिंक ऑक्साइड का एग्जाम्पल लेना चाहते हो H two S O four के साथ, तो बताओ यहाँ पे क्या बनेगा, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में करके बताओ यहाँ पे क्या बनेगा। उसी तरह से और भी अगर ऑक्साइड का अगर हम एग्जाम्पल लेते हैं मैग्नीशियम ऑक्साइड के साथ, मैग्नीशियम ऑक्साइड के साथ एच एन ओ थ्री के साथ के साथ रिएक्ट कर देते हैं तो बताओ क्या बनेगा, यहाँ पे भी साल्ट बनेगा, वाटर बनेगा, ठीक है। तो ऑक्साइड मेटल ऑक्साइड के साथ अगर हम लोग एसिड को रिएक्ट कराते हैं तो भी हमारा साल्ट बनता है। मेटल अगर डायरेक्टली एसिड या बेस के साथ रिएक्ट करता है, ज्यादातर एसिड के साथ रिएक्ट करता है तो वहां पे साल्ट बनेगा। न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन के साथ तो साल्ट बनता ही है, ठीक है। तो यहाँ तीन तरीके हो जाते हैं साल्ट के बनाने, ओके। अब हम लोग कुछ बात करेंगे, कुछ एग्जाम्पल्स हैं साल्ट के। साल्ट के मैंने बताया बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, दुनिया भरी पड़ी है, लेकिन कुछ जो फेमस एग्जाम्पल है जो कि एग्जाम में पूछ सकता है उसका मैं फॉर्मूला के साथ लिख देता हूँ तो आपको समझने में आसानी होगी, काफी आसान रहेगा। जैसे कि पोटेशियम सल्फेट, ठीक है, तो K two S O four, ठीक है, ये इसका फॉर्मूला हो जाता है K two S O four potassium sulphate, ये भी एक साल्ट होता है। अब इसको बनाना है, कैसे बनाओगे, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन से बनाना चाहोगे तो यहाँ पे कहा एसिड और बेस चाहिए तो पोटेशियम हाइड्रोक्साइड ले लो के ओ एच और सल्फ्यूरिक एसिड ले लो, आपस में रिएक्ट कराओ, पोटेशियम सल्फेट बन जाएगा, ओके। अब सोडियम सल्फेट सेम है N A two S O four, ये भी सोडियम सल्फेट हो गया। Calcium sulphate C A S O four. अब यहाँ पे समझ रहे हो ना, जैसे कि सोडियम है, सोडियम का वैलेंसी वन होता है तो इसका वन यहाँ पे गया, इसका वैलेंसी टू होता है, इसका टू यहाँ पे गया, ठीक है, सोडियम पे टू आ गया, इसका वन, तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन यहाँ पे करके हो जाता है। कैल्शियम और सल्फेट में है तो कैल्शियम का भी है टू वैलेंसी और सल्फेट का भी है टू वैलेंसी, इसलिए सी एस ओ फोर बन गया। अब मैग्नीशियम सल्फेट तो M G S O four, ठीक है, कॉपर सल्फेट तो C U S O four, ठीक है, sodium chloride N A C L तो हमने देखा ही कॉमन साल्ट होता है, ठीक है, sodium nitrate N A N O three, nitrate का वैलेंसी वन, सोडियम का वैलेंसी वन, दोनों का वन वन हो गया, तो sodium nitrate, यहाँ पे सोडियम का वैलेंसी वन, क्लोरीन का वैलेंसी वन, तो वन वन हो गया, ठीक है। Sodium carbonate N A two C O three, ठीक है, N A two C O three, तो क्लोराइड का भी वैलेंसी हो गया हमारा टू और सोडियम का वन, तो यहाँ पे टू हो गया, यहाँ पे इसका वन हो गया, सी ओ थ्री, ठीक है। उसके बाद ammonium chloride, ठीक है, तो N H four C L, ठीक है, अमोनियम का अमोनियम आयन का वैलेंसी वन हो गया, क्लोरीन का वैलेंसी वन हो गया, तो वन वन हो गया, N H four C L इसका फॉर्मूला हो गया ammonium chloride का, ये भी एक साल्ट होता है, ओके। अब हम लोग बात करते हैं फैमिली ऑफ साल्ट, ठीक है। जैसे हम लोग की फैमिली होती है तो कुछ उसमें कॉमन ट्रेंड होते हैं, ठीक है, तो उसको हम लोग फैमिली कहेंगे यहाँ पे। जैसे कि यहाँ पे आपके सामने कुछ साल्ट का एग्जाम्पल है, sodium chloride N A C L, sodium sulphate, sodium carbonate, ठीक है। और और एग्जाम्पल मैं अगर लिख रहा हूँ तो यहाँ पे sodium bromide N A B R, ठीक है, इस तरह से और भी एग्जाम्पल है। तो ये सारे तो साल्ट है, सोडियम के सारे साल्ट है, लेकिन यहाँ पे आप कॉमन देखो तो इसमें भी सोडियम है, इसमें भी सोडियम है, इसमें भी सोडियम है, इसमें भी सोडियम है, ठीक है। तो वैसे साल्ट जिसमें एक पार्टिकुलर एलिमेंट अगर सब में फाउंड हो रहा है तो उसको उसकी फैमिली बोला जाता है। जैसे कि यहाँ पे सोडियम सब में है तो ये फैमिली ऑफ सोडियम साल्ट हो जाएगी, ठीक है। सोडियम का N A C L भी साल्ट होता है, सोडियम का सल्फेट भी होता है, sodium carbonate भी होता है, सोडियम ब्रोमाइड भी होता है, ठीक है। तो सोडियम का ये सारे साल्ट होगा तो सब में सोडियम फाउंड हो रहा है। अब दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, अब हम लोग एग्जाम्पल लेते हैं family of chlorine, chlorine salt, ठीक है। अब वैसा साल्ट जिसमें क्लोरीन फाउंड होना चाहिए, तो जैसे N A C L है क्लोरीन, कैल्शियम क्लोराइड है क्लोरीन, मैग्नीशियम क्लोराइड है क्लोरीन, यहाँ पे जिंक क्लोराइड हो गया, लिथियम क्लोराइड, ठीक है, पोटेशियम क्लोराइड, ठीक है, K C L potassium chloride. इस सब में आप देखो तो chlorine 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 है, ठीक है। तो ये सारा का सारा एग्जाम्पल हो गया फैमिली ऑफ क्लोरीन साल्ट, ठीक है। अब इसी तरह से हम बात करें कि फैमिली ऑफ फैमिली ऑफ क्या करूं मैं, जिंक साल्ट की, जिंक साल्ट की, तो वैसे कंपाउंड बताना है आपको कि जिस सब में वैसा साल्ट होना चाहिए, ठीक है, और उसमें जिंक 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 होना चाहिए। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैं लिख दे रहा हूँ जिंक क्लोराइड, ठीक है, जिंक क्लोराइड एग्जाम्पल हो गया। इसके बाद और क्या क्या आएगा, कम से कम दो एग्जाम्पल आप कमेंट बॉक्स में लिखो, ठीक है। आप यहीं से भी हेल्प ले सकते हो, यहाँ पे लिखा हुआ है, इसी में से भी आप दिमाग लगा के लिख सकते हो। बस बशर्ते कि ये होना चाहिए कि जिंक साल्ट की फैमिली हम लिख रहे हैं तो सब में जिंक एक एलिमेंट होना चाहिए। उसके बाद आप कुछ कुछ लगा सकते हो, सामने लिखा हुआ है, ठीक है, आप लगा सकते हो। इसका आंसर आप वीडियो वीडियो पॉज करके कमेंट बॉक्स में करो।
अब हम लोग बात करते हैं pH of salt की, ठीक है। अगर कभी कोई भी साल्ट जो होता है वो जनरली तो न्यूट्रल साल्ट होता है। वो कैसे साल्ट न्यूट्रल साल्ट होंगे? अगर वो स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस से बने हुए हैं तो वो न्यूट्रल साल्ट होंगे, जैसे कि N A C L, जैसे सोडियम क्लोराइड के सोडियम क्लोराइड होता है वो एक न्यूट्रल साल्ट होता है। किससे बना हुआ है? तो Na sodium hydroxide से, जो कि एक स्ट्रॉन्ग बेस है, और ये H C L से जो कि स्ट्रॉन्ग एसिड है। इस दोनों से मिलन से ये बनता है, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन से हमारा बनता है sodium chloride. ओके, तो ये स्ट्रॉन्ग बेस था, स्ट्रॉन्ग एसिड था, इसीलिए यहाँ पे इसका pH न्यूट्रल होगा, ठीक है। अगर किसी स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस से बना हुआ अगर कोई साल्ट है तो उसका pH होगा न्यूट्रल, pH होगा pH सेवन के अराउंड। अब सेवन एग्जैक्टली भी नहीं हो सकता है, सिक्स पॉइंट फाइव से ऊपर होगा और सेवन पॉइंट फाइव से नीचे होगा, तो इसके बीच में थोड़ा बहुत वेरी कर सकता है। सेवन पॉइंट वन हुआ, सेवन पॉइंट टू भी हो सकता है, इस तरह के आसपास में वेरी कर सकता है, लेकिन ज्यादातर इसका वैल्यू सेवन के अराउंड ही होगा, बहुत ज्यादा वेरिएशन इसमें नहीं होने वाला। अब ऐसा कोई साल्ट है जो कि स्ट्रॉन्ग एसिड से बना हुआ है और वीक बेस से बना हुआ है। एग्जाम्पल के लिए अगर हम लोग बात करें स्ट्रॉन्ग एसिड की, यहाँ पे अगर हम लोग बात करते हैं तो स्ट्रॉन्ग एसिड में हो जाएगा H C L ले लेते हैं, ठीक है, और वीक बेसिड बेस की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे हमारा हो जाएगा aluminium hydroxide A L O H whole three. अगर इसके साथ अगर हम लोग आपस में रिएक्ट कराते हैं H C L को एल्यूमिनियम क्लोराइड एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्ट कराते हैं तो यहाँ पे एल्यूमिनियम क्लोराइड बनेगा, ठीक है, प्लस वाटर निकलेगा, ठीक है। तो एल्यूमिनियम क्लोराइड जो है ये एक वीक बेस और स्ट्रॉन्ग एसिड से बना हुआ है, इसीलिए इसका pH स्लाइटली एसिडिक होगा। एल्यूमिनियम क्लोराइड का मैं बात कर रहा हूँ, एल्यूमिनियम क्लोराइड को अगर वाटर में डिसॉल्व करेंगे तो इसका pH स्लाइटली एसिड होगा, ये इसका जो pH है पाँच छः के अराउंड आ जाएगा, ठीक है। वहीं अगर हम लोग बात करें salt of strong base and weak acid, तो स्ट्रॉन्ग बेस है और वीक बेसिड है, तो स्ट्रॉन्ग बेस में N A O H ले लेते हैं और वीक वीक एसिड में हम लोग ले लेते हैं carbonic acid H H two C O three. इसके रिएक्शन से हमारा बनेगा sodium carbonate N A two C O three plus water निकलेगा, प्लस यहाँ पे वाटर निकलेगा। ओके, तो यहाँ पे स्ट्रॉन्ग बेस है, वीक एसिड है, तो जो प्रोडक्ट फॉर्म होगा sodium carbonate जो कि एक साल्ट होगा, लेकिन स्ट्रॉन्ग बेस होने के कारण इसका नेचर स्लाइटली बेसिक होगा। मतलब कि अगर इसका pH टेस्ट करते हैं यूनिवर्सल इंडिकेटर से तो इसका आठ नौ के अराउंड इसका pH निकल के आएगा, ठीक है। तो इसको याद कैसे रखना है कि अगर दोनों स्ट्रॉन्ग हुआ, स्ट्रॉन्ग एसिड भी है स्ट्रॉन्ग बेस है, तब तो न्यूट्रल बन जाएगा साल्ट। अगर स्ट्रॉन्ग एसिड है वीक बेस हो गया तो क्या स्ट्रॉन्ग था, स्ट्रॉन्ग एसिड है ना, तो जो फाइनल प्रोडक्ट साल्ट बनेगा वो एसिडिक, स्लाइटली एसिडिक हो जाएगा। अगर वहीं उल्टा कर देते हैं, स्ट्रॉन्ग बेस ले लेते हैं, वीक एसिड ले लेते हैं, तो क्या स्ट्रॉन्ग है, बेस स्ट्रॉन्ग है ना, तो स्लाइटली बेसिक फॉर्म कर जाएगा। अब यहाँ पे एग्जाम्पल में आप चेंज भी कर सकते हो, ठीक है। अब वीक बेस है तो यहाँ पे ammonium N H four O H ammonium hydroxide ले लो, एच सी एल के साथ करा दो, H two S O four के साथ रिएक्ट करा दो, ठीक है। H two S O four के साथ अगर इसको रिएक्ट करा देते हो तो बताओ कि यहाँ प्रोडक्ट क्या बनेगा। हाइड्रोजन सल्फ्यूरिक एसिड के साथ अमोनियम हाइड्रोक्साइड जो कि एक वीक बेस है, इसके साथ अगर रिएक्ट कराते हो तो क्या प्रोडक्ट फॉर्म करेगा, और जो प्रोडक्ट फॉर्म करेगा वो स्लाइटली एसिडिक होगा कि स्लाइटली बेसिक होगा, ये आप कमेंट बॉक्स में बताओ, ठीक है। उसी तरह से आप दूसरा एग्जाम्पल भी ले सकते हो और acid base salt में निकाल सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ salts के एग्जाम्पल दिए हुए हैं, अब इसमें से आपको बताना है कि कौन सा स्लाइटली एसिडिक होगा या बेसिक होगा या न्यूट्रल होगा, ठीक है। Sodium chloride N A C L, इस तरह का क्वेश्चन आए ना तो सबसे पहले कोशिश करो उसका फॉर्मूला लिखने का, ठीक है। धीरे धीरे आपको फॉर्मूला खुद ही याद हो जाएगा, आप देखते ही फॉर्मूला याद कर लोगे, लेकिन अभी थोड़ा प्रैक्टिस की जरूरत है, धीरे धीरे याद हो जाएगा। वैलेंसी याद हो जाएगा तो अपना फॉर्मूला ऑटोमेटिक याद हो जाएगा। तो sodium chloride की यहाँ पे बात हो रही है, तो स्ट्रॉन्ग एसिड होता है N A O H और वीक स्ट्रॉन्ग एसिड होता है एच सी एल, तो यहाँ पे ये हो जाएगा सेवन के अराउंड pH, ठीक है, न्यूट्रल होगा, ठीक है। उसके बाद potassium nitrate K N O three, potassium nitrate, ठीक है, ये भी स्ट्रॉन्ग एसिड से बना हुआ है H C L H N O three और स्ट्रॉन्ग बेस से बना हुआ के ओ एच, ठीक है। के ओ एच के साथ अगर एच एन ओ थ्री को रिएक्ट कराएंगे तभी हमारा बनेगा K N O three plus H two O निकलेगा, ठीक है ना, आप समझ में आ रहा है ना। तो यहाँ पे जो के एन ओ थ्री जो बन रहा है वो स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस के साथ है, तो इसका भी pH हो जाएगा न्यूट्रल, जो के के एन ओ थ्री का जो pH होगा वो न्यूट्रल बनेगा, ओके। अब यहाँ पे बात करते हैं एल्यूमिनियम क्लोराइड की, aluminium A L C L three, इसका एग्जाम्पल तो मैंने लिया ही था, ये स्लाइटली एसिडिक हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे जो एच सी एल से जो फॉर्म कर रहा है वो स्लाइटली एसिडिक स्ट्रॉन्ग एसिड होता है और एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड जो इससे फॉर्म कर रहा है वो वीक बेस होता है, इसके कारण जो सॉल्यूशन होगा एसिडिक हो जाएगा। जिंक सल्फेट की Z N S O four, ये भी एसिडिक हो जाएगा। क्यों हो जाएगा कि यहाँ पे जो सल्फ्यूरिक एसिड है वो स्ट्रॉन्ग एसिड है, जिंक हाइड्रोक्साइड जो जो होगा वो वीक बेस होगा, okay. Copper sulphate C U S O four, ठीक है, ये भी एसिडिक हो जाएगा क्योंकि सल्फ्यूरिक एसिड अगेन ज़्यादा पावरफुल है, स्ट्रॉन्ग एसिड है, कॉपर हाइड्रोक्साइड वीक बेस में आ जाता है। सोडियम एसिटेट, सोडियम एसिटेट का फॉर्मूला हो जाएगा N A C C S three C double, ठीक है, या C S three C double O N A लिखो यहाँ पे एन ए, ठीक है, ये इसका सोडियम एसिटेट का फॉर्मूला हो गया। एसिटिक एसिड एक वीक बेस वीक एसिड होता है और सोडियम हाइड्रोक्साइड एक स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस होता है, जिसके कारण ये इसका जो pH है वो बेसिक हो जाएगा क्योंकि स्ट्रॉन्ग बेस यहाँ पे आ रहा है।
Sodium carbonate, sodium carbonate का मैंने एग्जांपल बताया था N A two C O three। यहाँ पे जो एसिड है वो वीक है, जो बेस है वो स्ट्रांग है, तो यहाँ पे जो स्ट्रांग है तो यहाँ पे जो निकल के आएगा वो बेसिक हो जाएगा नेचर इसका, ठीक है, बेस स्ट्रांग है ना इसलिए। Sodium hydrogen carbonate N A H C O three, ठीक है, ये भी बेसिक इन नेचर हो जाएगा, ठीक है। कैसे बेसिक हो जाएगा? सोडियम हाइड्रोक्साइड है जो कि स्ट्रांग बेस होता है, और बाइकार्बोनेट जो एच सी ओ थ्री है, H two C O three, तो वो वीक एसिड होता है, इस कारण से ये स्ट्रॉन्ग बेस बन जाएगा। Okay, thank you very much. Video आपको अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में।